फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार exampur. और दीपावली की बहुत सारी शुभकामनाएं। आज पूरा दिन कहीं ना कहीं मिठाइयों में ही बीता होगा और शाम की जब बात करते हैं तो बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कहीं ना कहीं इधर उधर पटाखे जला रहे होंगे या घर में जो दिए लगाए गए थे उसमें तेल डाल रहे होंगे। तो बिल्कुल दीपावली की विधिवत आपको दिल से बधाई। ध्यान रखिएगा कि क्लासेज की अगर बात करें तो आपका पता ही है कि कई सारे NOTIFICATION लगातार आते गए हैं और इस कारण से हमारी परीक्षा की जब बात करते हैं तो ये हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। तो हम नहीं चाहते कि दीपावली का दिन हो चाहे होली का दिन हो, तब तक हमारे लिए बेकार है जब तक हमारे पास कोई सरकारी नौकरी नहीं है। तो इसी दृष्टिकोण को अपनाते हुए आपके लिए स्पेशल सेशन ये ऑर्गेनाइज किया गया संस्थान के द्वारा। चूँकि आज छुट्टी का दिन है लेकिन उसके बाद भी आपके लिए पूरी क्लासेस सुबह से लेकर शाम तक कंटिन्यू है, तो उसका एक ही मतलब है कि आपका कहीं ना कहीं नुकसान ना हो। तो उसी क्रम को जारी रखते हुए आप लोगों का बिल्कुल स्वागत है फिर से एक बार दीपावली की यहाँ पे बहुत शुभकामनाएं। और जितने लोग यहाँ पे जुड़ चुके हैं बस एक काम कर दीजिए, क्लास को लाइक कर दीजिए और इसे शेयर भी कर दीजिए। ध्यान रखिएगा, आपने देखा भी होगा गांव वगैरह से संबंधित होंगे तो एक प्रथा होती है हमारे यहाँ पे, जनरली यही कहा जाता है कि दीपावली के दिन अक्सर अगर जो आप थोड़ी बहुत पढ़ाई कर लेते हैं तो इसका मतलब कहीं ना कहीं सरस्वती आपकी जग जाती हैं। अर्थात एक प्रथा के अंतर्गत अगर बात किया जाए तो दीपावली को पढ़ना शुभ भी माना जाता है। तो उसी दृष्टिकोण को अपना के अगर जो एक घंटे पढ़ेंगे तब भी आपका सफलता एक सुनिश्चित रास्ते पे नजर आएगी। तो विशेष ज़्यादा बातें ना करते हुए आपके साथ जो करंट अफेयर हमने पिछले टर्म में कराया था उसी को क्वेश्चन जो आपके संभावित परीक्षा में पूछे जा सकते हैं उसी के बारे में अध्ययन करेंगे, जिससे आपका भी ना नुकसान हो और एक आपका थोड़ा सा रिवीजन भी हो जाए। तो विशेष आज हम करंट अफेयर के बारे में चर्चा करेंगे जो कि आपके परीक्षा में अलग-अलग तरीके से पूछे जाते हैं। और पहले क्वेश्चन की अगर जो बात करते हैं तो पहला क्वेश्चन है कि हड़प्पा काल का सबसे बड़ा रथ कहाँ पाया गया? जी, हड़प्पा काल का सबसे बड़ा रथ कहाँ पे पाया गया? क्योंकि आपने देखा भी था विशेष करके इसके अंतर्गत कि हमारे यहाँ पे कई सारे खुदाई वगैरह के संबंधित केंद्र हैं और हड़प्पा काल की जब बात करते हैं तो उसके अंतर्गत ये कहाँ पे विशेष पाया गया? जी, इसका सही जवाब क्या होगा? अगर जो हम देख पा रहे हैं तो यहाँ पे कई सारे लोग जवाब भी दे रहे हैं। जी चलिए जल्दी से तेजी के साथ आंसर करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हम कवर करने की बात करेंगे, ठीक है, तेजी के साथ। और जैसा कि हम देख पा रहे हैं बिल्कुल आपने सही जवाब दिया। इसकी जब बात करते हैं तो हमने पढ़ा भी था सोनौली, जो आपका बी वाला आंसर है सोनौली, यही आपका इसके अंतर्गत बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। सोनौली की जब बात करते हैं तो यही इसके अंतर्गत बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। सोनौली खास करके हमने बताया भी था कि आपके बागपत जनपद में पाया जाता है, सॉरी बागपत जनपद में पड़ता है, जहां पे सोनौली में आपका विशेष करके हड़प्पा काल का अपने आप का सबसे बड़ा रथ पाया गया था। तो ये विशेष याद रखिएगा, बागपत में सोनौली जो आपका प्लेस है, यहाँ पे एक और चीज पाई गई थी, 4000 साल पुरानी यहाँ पे कब्रगाह भी पाई गई थी और इसके अलावा एक रथ जो अपने आप में सबसे बड़ा है वो भी यहीं पे पाया गया था। आलमगीरपुर की जब बात करते हैं तो ये आपको पता ही होगा कि हड़प्पा काल का उत्तर प्रदेश में पड़ने वाला एक बड़ा इंपॉर्टेंट प्लेस है, हिंडन नदी के किनारे स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं एक बार फिर से कि राज्य सरकार द्वारा 29वां विकास प्राधिकरण कहां पर घोषित किया गया है? राज्य सरकार द्वारा 29वां विकास प्राधिकरण कहां पे घोषित किया गया है? इसकी जब बात करते हैं तो इसका सही जवाब क्या होगा, जल्दी जल्दी इसका आंसर करिए। ज्यादा समय आपका नुकसान नहीं करेंगे क्योंकि आज भाई त्योहार का दिन है तो कुछ अच्छी चीजें मिलनी चाहिए। चलिए रितिका जी जल्दी इसका जवाब दीजिए। चलिए इसकी जब बात करते हैं 29वां विकास प्राधिकरण, और हमने लास्ट टाइम बताया भी था और देखा भी था कि सरकार द्वारा अलग-अलग तरीके से चीज़ों को घोषित किया गया और उसके अंतर्गत एक आपका विकास प्राधिकरण भी जो आपका एक तरीके से कह सकते हैं डेवलपमेंट जोन, जैसे हमने बताया था कि जैसे मान लेते हैं जीडीए है गोरखपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी, या फिर जैसे आपका एलडीए है लखनऊ डेवलपमेंट अथॉरिटी, तो जो आपकी डेवलपमेंट अथॉरिटी का गठन किया गया है उसके अंतर्गत 29वां राज्य सरकार के द्वारा 29वां डेवलपमेंट अथॉरिटी कहाँ पे गठित की गई, और इसकी जब बात करते हैं तो बिल्कुल डी वाला आपका सही जवाब हो जाएगा, मिर्जापुर विंध्याचल वाले क्षेत्र में। मिर्जापुर विंध्याचल वाले क्षेत्र में विशेष इसका गठन किया गया है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं एक बार फिर से कि प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर प्लांट का उद्घाटन कहां पे किया गया? प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट का उद्घाटन कहां पे किया गया? जखनी में, दादर कला में, खेड़ी बिरन में या फिर बेलहथी? विशेष करके इसका सही जवाब क्या होगा? रजनीश बाबू जल्दी से इसका जवाब दो। विनोद कुमार जी, इसका सही जवाब क्या होगा कि आपके सोलर प्लांट की जब बात करते हैं, कई सारे लोग यहाँ पे दिए वगैरह भी भेज रहे हैं, बिल्कुल आप लोग को दिल से दिए की बधाई, यूं कहें दियों का त्यौहार होता है आपका दीपावली, लेकिन पढ़ाई भी आपकी सबसे इंपॉर्टेंट होती है जी। चूंकि आपका पेपर जब टाइम से लगा है तो हम नहीं चाहते कि आप लोग क्या करें, लेत लफीफी करें, क्योंकि पीछे ही आपने देखा 2-3 दिन पहले अभी मंडी परिषद का भी रिजल्ट आया, साथ ही साथ एक NOTIFICATION भी आई जिसमें आपको ये बताया गया कि किस तरीके से आपका सुनिश्चित एग्जाम अब कंफर्म होने वाला है। तो जब इतने NOTIFICATION आपके लगातार आए रहे हैं तो गैप करना आपके लिए फायदेमंद नहीं होता है। सोलर पावर प्लांट की जब बात करते हैं तो आपने देखा भी था कि मिर्जापुर का जी, मिर्जापुर का जो दादर कला गांव था यहीं पे विशेष इसकी स्थापना की गई थी, जैसा हम देख पा रहे हैं। अवनी जी बिल्कुल सही जवाब दे रही हैं। और इसके साथ ही अगर बात करें तो हमारे देश के प्रधानमंत्री और साथ ही साथ आपके फ्रांस के वहां के राष्ट्रपति आपके इमैनुअल मैक्रे द्वारा क्या किया गया था, इसको विशेष उद्घाटित किया गया था। तो ये अपने आप में राज्य का सबसे बड़ा सोलर प्लांट है। यहीं पे याद रखिएगा, जखनी की जब बात करते हैं तो अपने आप में पहला उत्तर प्रदेश का जलग्राम है जो कि बादा में है। बेलहती की जब बात करते हैं तो इसे हम पहला वनग्राम मानते हैं जो कि आपके उत्तर प्रदेश का है। और खेड़ी बिरन की जब बात करते हैं तो ये उत्तर प्रदेश का पहला खेल गांव है। तो गांवों के बारे में विशेष ये ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं एक बार फिर से कि दक्षिण पूर्व एशिया का प्रथम जलवायु परिवर्तन केंद्र कहां पर स्थापित किया गया? प्रयागराज में, बनारस में, लखनऊ में या फिर गोरखपुर में? जी, दक्षिण पूर्व एशिया का प्रथम जलवायु केंद्र अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? क्योंकि एशिया जैसे चीजों की बात हो रही है, मतलब पूरे एशिया में जो आपका दक्षिण साउथ ईस्ट एशिया की बात हो रही है उसके अंतर्गत पहला जलवायु परिवर्तन केंद्र। आप जानते भी हैं इन्वायरमेंट में बहुत सारे चेंजेज आ रहे हैं, तो इसी के दृष्टिकोण से इस संस्थान की स्थापना की गई है। ये संगठन आपका विशेष करके स्थापित किया गया है। और इसकी जब बात करते हैं तो विशेष याद रखिएगा, नाबार्ड इसमें पार्टिकुलर कह सकते हैं एक बड़ा साझेदार था। और इसके अंतर्गत जो आपका प्रयागराज है या जिसे हम इलाहाबाद कहते हैं, जी प्रयागराज या जिसे इलाहाबाद कहते हैं, नहीं प्रयागराज नहीं होगा, ध्यान रखिएगा, सॉरी, प्रयागराज में तो आपका खास करके कह सकते हैं जो आपका वन परिवर्तन केंद्र है, सांस्कृतिक केंद्र है, उन सारी की चीज़ों की बात करते हैं। लेकिन जो आपका दक्षिण एशिया पूर्व संगठन था वो आपका लखनऊ में है। जी बिल्कुल आप सही कह रहे हो जी, विनर्स एकेडमी जी बिल्कुल सही आप कह रहे हैं कि यहाँ पे बात कर रहे हैं तो ये आपका जो परिवर्तन केंद्र है वो आपका लखनऊ में है। ध्यान दीजिएगा, प्रयागराज नहीं बल्कि लखनऊ में होगा। लखनऊ में इस संगठन की, आपके संस्थान की स्थापना की गई है। विशेष याद रखिएगा, पर्यावरण से रिलेटेड है, क्योंकि पर्यावरण आजकल चर्चा में रहता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि दीनदयाल हस्तशिल्प, दीनदयाल हस्तकला संकुल व्यापार सुविधा केंद्र प्रदेश में कहां पे स्थापित किया गया? दीनदयाल हस्तकला संकुल व्यापार सुविधा केंद्र प्रदेश में कहां पर स्थापित किया गया है? बनारस में, सहारनपुर में, लखनऊ में या फिर नोएडा में? इसका सही जवाब क्या होगा? दीनदयाल हस्तकला संकुल व्यापार केंद्र। और हमने बताया था कि विशेष करके जब दीनदयाल जी की नाम की बात होती है तो ये अपने आप में वर्तमान में बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? क्योंकि केंद्र सरकार की भी और राज्य सरकार का अपने आप में एक ड्रीम प्रोजेक्ट होता है इनके नाम के ऊपर। और हस्तकला संकुल व्यापार केंद्र की जब बात करते हैं तो आपको बताया भी था कि एक विशेष संग्रहालय इसके अंतर्गत बनाया जाएगा जिसमें जो रिलेटेड चीजें होंगी उसको इसके अंतर्गत संग्रहित किया जाएगा। और इसकी जब बात करते हैं तो बिल्कुल आपका जो सही जवाब हो जाएगा इसके अंतर्गत आपका डी वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नोएडा की जब बात करते हैं तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, नोएडा।
अरे यार आज कहीं कुल गलत हो रहा है, नोएडा नहीं बाबू, ये आपका बनारस हो जाएगा। ऐसा है ना, त्यौहार का कुछ ज़्यादा असर है, ये आपका नोएडा नहीं बनारस हो जाएगा। ठीक है, चलो चलो कोई ना, कुछ चीज़ें कभी-कभी मिस हो जाती हैं, अंडरस्टैंडिंग होती है, समझना चाहिए। किसकी बात कर रहे थे? दीनदयाल हस्तकला संकुल व्यापार केंद्र, और इसकी स्थापना आपके बनारस में की गई। दीनदयाल का नाम थोड़ा सा आपको इंपॉर्टेंट भी लगेगा, क्यों? क्योंकि मुगल सराय वाला जो क्षेत्र होता है वो आपका विशेष करके बनारस से ही संबंधित है। नहीं नहीं, हमारा मन पढ़ाने को बिल्कुल है, थोड़ा सा इधर उधर चीज़ें हो जाती हैं, ठीक है, परेशान ना हो, ऐसा नहीं है, हम इतने खुशी में नहीं रमे हैं, आपके लिए सारी चीज़ें चल रही हैं तो ऐसा नहीं है। हाँ, इधर उधर हो जाता है, जब चार ऑप्शन होते हैं तो इसे माइंड सेट हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि सीआईएसएफ की तर्ज पर प्रदेश में एक नई बटालियन का गठन किया जा रहा है, तो ये कहाँ पे किया जा रहा है जी? इसका जो गठन किया जा रहा है वो कौन सा संगठन होगा? एसएससी होगी, एसएसएफ होगी, बीबीएस होगी या फिर डीएसएफ होगी? आपने देखा भी था सीआईएसएफ की जब बात करते हैं तो अपने आप में सेंट्रल की एक रिजर्व फोर्स होती है, जो अलग-अलग जो आपके संगठन होते हैं, सार्वजनिक प्लेस होते हैं, पब्लिक प्लेस, खास करके जैसे रेलवे की बात करें, मेट्रो की बात करें, या फिर अलग-अलग तरीके से आपके कई सारे संस्थान वगैरह होते हैं सार्वजनिक टाइप के, उनकी क्या करता है ये रखवाली करता है। तो इसी प्रकार से राज्य सरकार ने भी बताया कि हमारे यहाँ पे जो महत्वपूर्ण संस्थान वगैरह हैं उनकी रखवाली करने के लिए हम क्या करते हैं, एक स्पेशल टास्क फोर्स की क्या करते हैं यहाँ पे स्थापना करते हैं। तो किस नाम से एक नई बटालियन का गठन किया गया, किस नए नाम से इसका गठन किया गया, अगर जो इसकी बात करते हैं जी, इसकी जब बात करते हैं तो विशेष याद रखिएगा यस यस एफ, ये आपका स्पेशल, स्पेशल स्टेट फोर्स की जब बात करते हैं तो ये आपके राज्य में जो संबंधित संगठन वगैरह होते हैं उनकी रखवाली करने के लिए इसका गठन किया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि श्री जगत गुरु विश्वाराध्य गुरुकुल मठ जो कि आपके बनारस में पड़ता है का शताब्दी समारोह मनाया गया था, और उस शताब्दी समारोह की जब बात करते हैं तो उसके समापन समारोह में किसने संबोधित किया था? यही क्वेश्चन है आपके साथ कि राष्ट्रपति ने, प्रधानमंत्री ने, राज्यपाल ने या फिर मुख्यमंत्री ने, किसने इस पार्टिकुलर जो आपका समापन समारोह था इस गुरुकुल मठ का, तो इसके बारे में विशेष करके यहाँ पे समापन समारोह को किसने संबोधित किया था? जी, इसका सही जवाब क्या होगा उदय जी बताएँ जल्दी से। चलिए, और इसकी जब बात करते हैं तो एक बार जरूर कहेंगे भाई दीपावली तुम्हारे लिए तो हमारे लिए भी है, क्लास को थोड़ा लाइक कर दो और जल्दी से इसे शेयर कर दो, और आज पढ़ाई करने का मूड ना रखो, कम से कम दीपावली जगाने के लिए तो पढ़ सकते हो, ठीक है।
चलो यहाँ पे बात करते हैं तो हमने देखा भी था कि आपके बनारस के क्षेत्र से संबंधित प्रधानमंत्री जी जो हैं इनका निर्वाचन क्षेत्र खास करके है और इन्होंने ही बनारस में जो आपका एक पड़ता है जगत गुरु विश्वाराध्य गुरुकुल मठ, इसका खास करके शताब्दी समारोह था, तो इसी में जो समापन समारोह था उसमें गए थे और इस समापन सत्र को संबोधित किया था। नेक्स्ट की बात करते हैं कि कौशल सतरंग कार्यक्रम योजना की शुरुआत राज्य में कब की गई है। कौशल सतरंग कार्यक्रम योजना की शुरुआत 12 मार्च 2020 से, 15 मार्च 2020 से, 17 मार्च 2020 से या फिर 20 मार्च 2020 से। कौशल सतरंग योजना की शुरुआत प्रदेश में कब की गई है? कौशल सतरंग योजना, और आपने देखा भी था कि विशेष करके जब हम बात करते हैं बजट की तो उसके अंतर्गत इन सारी कई सारी योजनाओं की, जैसे युवा हब की बात करें या फिर आपके अप्रेंटिस प्रमोशन स्कीम की बात करते हैं तो इन सारी चीज़ों के बारे में खास करके एक तरीके से कह सकते हैं अनाउंस किया गया था। और उसके बाद राज्य सरकार के द्वारा विशेष करके आपके मुख्यमंत्री जी के द्वारा, योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा इस कौशल सतरंग योजना की विशेष शुरुआत की जाती है, जिसके अंतर्गत युवाओं को स्किल डेवलपमेंट किया जाए और उनको किस तरीके से जो अपना स्वरोजगार चालू करना चाहते हैं उनको एक तरीके से प्रमोट किया जाए। तो इस योजना की जो शुरुआत की गई थी तो विशेष याद रखिएगा 12 मार्च 2020। कुछ लोग लॉकडाउन का जिक्र कर रहे हैं लेकिन ये लॉकडाउन में नहीं चालू हुआ था, ध्यान रखिएगा। सारे डेट आपको दिख रहे होंगे, 23 मार्च को लॉकडाउन लगा था लेकिन लॉकडाउन से पहले की योजना है। बजट में विशेष इसका घोषणा किया गया था, जो आपका स्वावलंबन योजना थी और युवा हब बनाने की अप्रेंटिस योजना, तो उसी के साथ विशेष लिंक करके इस योजना को चालू किया गया था, जिसमें स्वरोजगार से संबंधित बातों के बारे में चर्चा की गई थी। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं कि राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण कार्यक्रम की शुरुआत कहां से की गई है, और इसका जो जवाब हो जाएगा कानपुर से, लखनऊ से, मथुरा से या फिर प्रयागराज से। इसका सही जवाब क्या होगा, जल्दी जल्दी इसका जवाब दीजिए जी। इसका सही जवाब क्या होगा, लक्ष्मी यादव। चलो जल्दी से इसका जवाब दो कि आपके प्रदेश में राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण कार्यक्रम की शुरुआत जो की गई वो कहां से की गई। और इसके बारे में हमने विशेष चर्चा भी किया था कि जो आपके प्रधानमंत्री जी के द्वारा चूंकि योजना को चालू किया गया था और ये आपके मथुरा से चालू किया गया था, जिसमें जानवरों के खास करके टीकाकरण की बात की गई थी कि एक बड़े लेवल पे टीकाकरण किया जाएगा, और दूसरा इनके खास करके प्रजनन की बात की गई थी कि किस तरीके से जानवरों के जो, एक तरीके से कह सकते हैं हाइब्रिड क्वालिटी होती है उसको रोकने के लिए, और जानवरों में विशेष जो बीमारियों की बात की थी जैसे मुंहपका की बात हो या खुरपका की बात हो, तो उसके रोकने के लिए क्या किया था, यहाँ पे टीकाकरण की शुरुआत की गई थी। तो ये राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण कार्यक्रम चूंकि राष्ट्रीय शब्द होता है तो इसका आंसर आपके लिए इंपॉर्टेंट, खास करके मथुरा से संबंध है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं एक बार फिर से कि सैंतालीसवीं all India police science congress का आयोजन कहां पर किया गया। अगर जो इसकी बात करते हैं तो मध्य प्रदेश से, बिहार से, उत्तराखंड से या फिर उत्तर प्रदेश से।
इसका सही जवाब क्या होगा कि सैंतालीसवीं ऑल इंडिया मूल पुलिस साइंस कांग्रेस। हमने बार बार जिक्र किया था क्योंकि पुलिस की परीक्षा आप भी देने जा रहे हैं तो विशेष याद रखेंगे, आपके संगठन के बारे में चर्चा हो रही है कि पुलिस साइंस कांग्रेस का विशेष आयोजन कहाँ पे किया गया, और संख्या भी याद रखिएगा कि कौन सी है, तो आपकी सैंतालीसवीं है, ऑल इंडिया लेवल का है, तो फिर से एक बार इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आपके प्रदेश में बात करते हैं तो हमने देखा भी था कि विशेष अब की बार जो इसका आयोजन किया गया था नवंबर 2019 में, वो आपके उत्तर प्रदेश में आयोजित किया गया था, तो इसी कारण से आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। जी, पुलिस संगठन का आयोजन है तो इस कारण से आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। कहाँ पे? आपके लखनऊ में, विशेष करके उत्तर प्रदेश के लखनऊ राजधानी में इसका आयोजन किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि महिलाओं की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए पिंक नाम से, ध्यान रखिएगा कि पिंक नाम से कौन सी नई योजना की शुरुआत प्रदेश में की गई है? मोबाइल सेवा है, बस सेवा है, आवास सेवा है या फिर पोषण सेवा है। कौन सी ऐसी योजना है जिसको राज्य सरकार के द्वारा यूँ कह सकते हैं कि पिंक नाम से चालू किया गया है? क्योंकि पिंक कलर की जब बात करते हैं तो खास करके लड़कियों की बात करें तो कहीं ना कहीं कहीं इनका फेवरेट कलर भी माना जाता है। एक तरीके से कह सकते हैं कि जेंडर इक्वलिटी की जब बात करते हैं तो वुमेन के बारे में विशेष ये पिंक कलर डिसाइड करता है। तो पिंक कलर विशेष करके पिंक योजना आपके हमने बताया भी था कि निर्भया जो आपका फंड था उस फंड से पैसे निकाल करके और इस विशेष योजना को चालू किया गया था, जिसमें अगर जो बात किया जाए तो महिलाओं के विशेष कह सकते हैं सुरक्षा की बात की गई थी और इसके अंतर्गत जो सेवा चालू की गई थी, बिल्कुल आपने सही जवाब दिया यहाँ पे जी तनुजा जी, इसका जो सही जवाब होगा बस सेवा होगा। क्यों? क्योंकि पिंक बस सेवा योजना की हमने बात की थी और ये भी बताया था कि इसमें जो यात्री होंगे खास करके महिलाएँ यात्रा करेंगी और साथ ही साथ बस के ड्राइवर और कंडक्टर, महिला स्वावलंबन की बात की गई थी तो इस कारण से ड्राइवर और कंडक्टर भी क्या होंगी, महिलाएँ होंगी। और ये भी बताया था कि इस बस में क्या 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 क्वालिटी होगी, जैसे जीपीएस लगा होगा जिससे कहाँ पे बस चल रही है लोकेशन पता हो, इसके साथ ही इसमें कह सकते हैं कि कैमरे लगे होंगे और पैनिक बटन भी लगी होंगी। तो ये सारी चीज़ें हमने पिछले क्लास में आपके साथ शेयर की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि देश के पहले केंद्रीय पुलिस विश्वविद्यालय की स्थापना केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा कहां पर की जा रही है? कहां पर की जा रही है? केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा केंद्रीय पुलिस विश्वविद्यालय। ये अपने आप में फिर से एक बार इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि केंद्रीय नाम लगा है, केंद्रीय मतलब आपका देश से संबंधित हो जाएगा और पुलिस विश्वविद्यालय जाहिर सी बात है पुलिस सेवा के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट नाम। तो कहां पे इसकी स्थापना की जा रही है? भुवनेश्वर में, ग्रेटर नोएडा में, गुड़गांव में या फिर बनारस में। केंद्रीय पुलिस विश्वविद्यालय बजट में इसकी विशेष चर्चा की गई थी और ये भी बताया गया था कि इसको क्या किया जाएगा, स्थापित किया जाएगा।
जी, केंद्रीय विश्वविद्यालय। ध्यान रखिएगा, अपने आप में इंपॉर्टेंट क्यों होता है, हमने बार बार बताया, क्योंकि देश का पहला है। और देश के पहले की जब बात करते हैं तो याद रखिएगा इसकी स्थापना ग्रेटर नोएडा में की जाएगी। ग्रेटर नोएडा की जब बात करते हैं तो यहाँ पे इसकी स्थापना की जाएगी थी। गृह मंत्रालय के द्वारा इसको विशेष करके नोटिफाई किया गया था कि किस तरीके से पुलिस व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए एक केंद्रीय पुलिस विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि UP में मिशन शक्ति अभियान के अंतर्गत प्रदेश के कितने थानों में महिला हेल्प डेस्क एक आ, महिला हेल्प डेस्क आपकी चालू की गई थी, जिसके अंतर्गत एक प्रशिक्षित महिला कर्मचारी की नियुक्ति की जाएगी। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है कि कितने थानों में, कितने थानों के अंतर्गत ये विशेष व्यवस्था चालू की गई है। तो आपके सामने जो ऑप्शन है 1020, 1345, 1535 या फिर 1742। जी, इसका सही जवाब क्या होगा? अनामिका जी। चलिए इसकी बात जब करते हैं तो आपको विशेष पता ही होगा। इसके अंतर्गत जब हमने आपको कई सारी चीज़ों को बताया था तो उसके अंतर्गत ये भी बताया था कि इस व्यवस्था को जो चालू किया गया है प्रदेश के 1535 मिशन शक्ति योजना के अंतर्गत, जो कि खास करके UP के बलरामपुर में चालू हो गया था जब आपका दशहरे के बाद रामनवमी वाला दिवस था, तो उस योजना के अंतर्गत प्रदेश के 1535 प्रदेश के थानों में मिशन शक्ति के अंतर्गत महिला हेल्प डेस्क की शुरुआत की गई थी, जिसमें एक प्रशिक्षित महिला को भी रखने की बात की गई थी और साथ ही साथ जो महिलाओं के ऊपर अलग-अलग अत्याचार होते हैं तो उस व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए विशेष योजना चालू की गई थी 1535। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं कि उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान के वर्ष 2018 के पुरस्कार के अंतर्गत भारत भारती सम्मान निम्न में से किस व्यक्ति को दिया गया? किस व्यक्ति को भारत भारती सम्मान दिया गया? अगर जो इसकी बात करते हैं तो डॉक्टर उषा किरण खान जो कि पटना से, डॉक्टर मनमोहन व सहगल, डॉक्टर बद्रीनाथ कपूर, श्री भगवान सिंह। इसका सही जवाब क्या होगा? चलिए इसका सही जवाब क्या होगा अगर जो इसकी बात करते हैं, जल्दी से आंसर करिए। जी बाबू शैलेश प्रजापति जी, जी बिल्कुल क्वेश्चन का आंसर करते रहिए, बाकी चीज़ों को तो आप महसूस ही करते हैं। दीपावली है, अच्छी बात है, बगल में पूड़ी पकौड़ी लेके बैठ जाओ, क्लास करो, छुरछुरी ना लेके बैठियो, नहीं पता चले कि मोबाइल ही जला लो। चलो, उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान 2018 के पुरस्कार के अंतर्गत भारत भारती सम्मान निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को दिया गया? भारत भारती सम्मान। और इसकी जब बात करते हैं तो हमने बताया भी था कि बड़े इंपॉर्टेंट ये सारे पुरस्कार होते हैं जो कि राज्य सरकार के हिंदी संस्थान के द्वारा दिए जाते हैं। और इसकी जब बात करते हैं तो भारत भारती पुरस्कार विशेष आपके डॉक्टर उषा किरण को खान को दिया जाता है, जो कि आपके पटना से संबंधित है, पटना की रहने वाली है डॉक्टर उषा किरण खान। अब ध्यान रखिएगा, एक बार फिर से रिवाइज कर लेंगे कि कौन-कौन से पुरस्कार दिए गए थे। पुरस्कारों की जब बात करते हैं तो हमने बताया भी था कि भारत भारती सम्मान जिसमें 5 लाख रुपए डॉक्टर उषा किरण खान, लोहिया साहित्य सम्मान 4 लाख रुपए डॉक्टर मनमोहन व सहगल जो कि पटियाला से, हिंदी गौरव सम्मान जो कि 4 लाख रुपए डॉक्टर बद्रीनाथ कपूर जो आपके बनारस से। इसके साथ ही महात्मा गांधी साहित्य सम्मान जो कि 4 लाख रुपए डॉक्टर भगवान सिंह जो आपके भागलपुर के रहने वाले थे। तो अलग-अलग लोगों को अलग-अलग पुरस्कार दिए गए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं एक बार फिर से कि उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान के वर्ष 2018 के पुरस्कार के अंतर्गत पंडित दीनदयाल उपाध्याय साहित्य सम्मान, हमने बताया भी था कि दीनदयाल का नाम थोड़ा इंपॉर्टेंट होता है तो इस कारण इस नाम को थोड़ा सा आप प्रियोरिटी में रखेंगे। तो इस खास करके पंडित दीनदयाल नाम से जो आपका पुरस्कार दिया गया साहित्य सम्मान, तो किस व्यक्ति को दिया गया? डॉक्टर ओम प्रकाश पांडे जो कि लखनऊ से, डॉक्टर श्रीमती कमल कुमार दिल्ली की, उदय नारायण गंगू जो कि मॉरिशस से, या फिर डॉक्टर बंडार मेड़के विजय तुंग जो कि आपके श्रीलंका से संबंधित है। चलिए विजय प्रताप जी जल्दी से इसका जवाब दीजिए। इसके अंतर्गत अगर बात करते हैं तो इसका सही जवाब क्या होगा? जी इसकी जब बात करते हैं तो इसका सही जवाब क्या होगा? पुरस्कारों की जब हमने बात की थी तो कई सारी चीज़ों को आपको बता भी रखा था कि अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग लोगों को अलग-अलग पुरस्कार दिए गए हैं और यहाँ पे जो पुरस्कार करते हैं तो दीनदयाल के नाम से था तो इसका आंसर थोड़ा इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। जी दीनदयाल से संबंधित आपका पुरस्कार किसको दिया गया? और दीनदयाल की जब बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा इसके अंतर्गत डॉक्टर ओम प्रकाश पांडे एक बार फिर से आपके सही जवाब हो जाएंगे जो कि आपके लखनऊ से संबंधित है। डॉक्टर ओम प्रकाश पांडे जो कि लखनऊ से संबंधित है, इन्हें ही पंडित दीनदयाल उपाध्याय सम्मान दिया गया, साहित्य सम्मान दिया गया। अब पुरस्कारों की बात करते हैं तो एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिए, क्यों? क्योंकि आपकी परीक्षा से इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसा कि हमने बताया दीनदयाल उपाध्याय किसको दिया गया? डॉक्टर ओम प्रकाश को जो कि लखनऊ से है। अवंतीबाई साहित्य सम्मान जो कि आपके कमल कुमार को दिया गया, दिल्ली से संबंधित है। इसके साथ ही राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन सम्मान जो कि 4 लाख रुपए मणिपुर हिंदी साहित्य सम्मान को दिया गया, हिंदी भाषा को विशेष करके बढ़ाने के लिए। और इसके साथ ही प्रवासी भारतीय हिंदी भूषण सम्मान जो कि उदय नारायण गंगू मॉरिशस से रहने वाले हैं, इनको दिया गया। इसके साथ ही हिंदी विशेष प्रसाद सम्मान जो कि बंडार मेड़के विजय तुंग श्रीलंका से संबंधित, इनको दिया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है? किस क्षेत्र से है रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार का? चलिए इसका जवाब दीजिए। और इसकी जब बात करते हैं तो यहाँ पे देख पा रहे हैं मिंटू जी, प्रमोद मिश्रा, पूजा, उदय, हिमांशु यादव, अरविंद सिंह, शिवम। चलिए जल्दी जल्दी आंसर करिए तो क्वेश्चन कुछ ज़्यादा हो पाए, ठीक है जी बिल्कुल सही कहा आपने। इसकी बात करते हैं तो हमने बताया भी था कि लक्ष्मीबाई और खास करके जो आपके लक्ष्मण पुरस्कार की बात करते हैं तो प्रदेश सरकार के द्वारा खेल से संबंधित व्यक्तियों को ये पुरस्कार दिया जाता है। तो ध्यान रखिएगा अलग-अलग कैटेगरी में विशेष करके पांच महिलाओं को और नौ पुरुषों को ये पुरस्कार दिए गए थे। लक्ष्मीबाई खास करके महिलाओं को, जिसके अंतर्गत पारुल चौधरी, अमृता पांडे, मरियम खान, शिवा चौधरी और रजनी जोशी, ये महिलाएं थी जिनको लक्ष्मीबाई पुरस्कार। और पुरुषों की जब बात करते हैं जिन्हें लक्ष्मण पुरस्कार दिया गया, तो ध्यान रखिएगा आपके अभिषेक यादव, श्रेयांश कुमार, दिवाकर राम, सौरभ चौधरी, चमन सिंह और फिर राहुल दुबे, ये सारे नाम कुछ आपके लिए प्रमुख हो जाते हैं जो इस पुरस्कार को प्राप्त किए। इसके साथ ही अगर बात करें तो आपके शिवपाल सिंह, राजीव तोमर और सत्येंद्र कुमार, इन लोगों को अलग अलग कैटेगरी में पुरस्कार दिया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि उत्तर प्रदेश को किस श्रेणी के अंतर्गत कृषि कर्मण पुरस्कार 2017-18 मिला है। अगर जो इसकी बात करते हैं तो दूध उत्पादन, तिलहन उत्पादन, चावल उत्पादन या फिर खाद्यान्न उत्पादन, किस कैटेगरी के अंतर्गत विशेष आ, कह सकते हैं कि राज्य सरकार को कृषि कर्मण पुरस्कार मिला है। कृषि कर्मण पुरस्कार मिला है, इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब क्या होगा अगर जो बात करते हैं कृषि कर्मण पुरस्कार की, और इसकी जब बात करते हैं तो बिल्कुल आप सही जवाब दे रहे हैं। इसके अंतर्गत जो आपका कृषि कर्मण पुरस्कार मिला था, हमने देखा भी था कि ओवरऑल खाद्यान्न उत्पादन में हमारा उत्तर प्रदेश पहले नंबर पर था, तो इसी कारण से इसे क्या किया गया, कृषि कर्मण पुरस्कार दिया गया था। याद रखिएगा चावल उत्पादन में हमारा उत्तर प्रदेश पहले नंबर पर है। कई बार लोग कंफ्यूज होते हैं कि पश्चिम बंगाल है, लेकिन कंफर्म कर दिया था कि इसके डाटा अपडेट होते रहते हैं, जिस कारण से चावल उत्पादन में आपका पहले नंबर पर है। साथ ही साथ दूध उत्पादन में भी आपका उत्तर प्रदेश पहले नंबर पर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि श्रीलाल शुक्ला स्मृति इफ्को साहित्य सम्मान 2018 निम्न में से किस व्यक्ति को दिया गया? किस व्यक्ति को? रामधारी सिंह दिनकर, रामधारी सिंह दिवाकर, रामधारी मिश्र दिवाकर या फिर रामवारी सिंह दिनकर। किसको इफ्को से संबंधित जो आपका इफ्को साहित्य सम्मान होता है वो दिया गया 2018 का? उदय प्रताप जी। इसके अंतर्गत विशेष पुरस्कार जो दिया गया रजनी जी किसको दिया गया है, इसका जवाब दीजिए। और इसकी जब बात करते हैं तो हमने बताया भी था कि जो आपके रामधारी सिंह दिवाकर हैं इन्हीं को ये पुरस्कार दिया गया था, जो कि खास करके आपके बिहार से संबंधित हैं। किसके नाम पे आधारित है? श्रीलाल शुक्ला स्मृति इफ्को साहित्य सम्मान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना की शुभारंभ की जब बात करते हैं तो ये प्रदेश में कब किया गया? 20 जनवरी, 22 जनवरी, 24 जनवरी या फिर 26 जनवरी। इसका सही जवाब क्या होगा? कब हमारे यहाँ पे विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना की शुरुआत की गई? जी इसका जवाब करिए। चलो इसका सही जवाब क्या होगा?
और इसके अंतर्गत अगर बात करें तो बिल्कुल आपने सही जवाब दिया। इसकी हमने बात की थी तो ये बताया था कि जो आपका उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस है 24 जनवरी, इसी दिन क्या किया गया, विशेष करके इस विश्वकर्मा सम्मान योजना की शुरुआत प्रदेश में आपके की गई। तो आपके 24 जनवरी जो खास करके आपके स्किल डेवलपमेंट की बात की गई थी, जो आपके खास करके छोटे-छोटे हस्तशिल्प कलाकार होते हैं या जो आपके कह सकते हैं छोटे-छोटे कौशल केंद्र होते हैं, उनको डेवलप की बात की गई थी, जैसे लुहार, बढ़ई, सुनार, इन सबको कि किस तरीके से अच्छी-अच्छी चीज़ों को डेवलप कर पाएँ। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं कि डैश के सेक्टर 81 में सैमसंग के नए मोबाइल प्लांट का उद्घाटन किया गया। यह विश्व का सबसे बड़ा प्लांट है। तो कहाँ पे? लखनऊ, कानपुर, गोरखपुर या फिर नोएडा, कहाँ विशेष करके इस प्लांट को आपके स्थापित किया जा रहा है? अगर जो इसकी बात करते हैं, सैमसंग का एक बड़ा प्लांट स्थापित किया जा रहा है, जिसमें हमने बताया भी था कि आपके दक्षिण कोरिया के जो मुख्यमंत्री, सॉरी मुख्यमंत्री नाम आ रहा है, दक्षिण कोरिया के जो आपके राष्ट्रपति थे मून जे इन, वो आए थे और आपके देश के प्रधानमंत्री दोनों लोग गए थे और यहाँ विशेष सेक्टर 18 में सैमसंग के एक बड़े मोबाइल प्लांट का उद्घाटन किया था, जो खास करके कह सकते हैं कि एक दिन में 5000 मोबाइल बनाने की क्षमता रखता है। तो इसकी जब बात करते हैं तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि आपके नोएडा के सेक्टर 81 में ये आपका सैमसंग का नया मोबाइल प्लांट स्थापित किया गया था। तो ये आपके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि विश्व का सबसे बड़ा है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं कि रामायण सर्किट के अंतर्गत प्रभु श्री राम विचरण पथ का विकास किया जाएगा, जिनमें उत्तर प्रदेश के प्रमुख स्थल विकसित किए जाएंगे। तो कौन से प्लेस ऐसे हैं जिन्हें विकसित किया जाएगा? अयोध्या, प्रयागराज, बनारस या फिर चित्रकूट। किस प्लेस को विशेष करके इसके अंतर्गत विकसित किया जाएगा? जी, रामायण सर्किट की जब बात करते हैं तो उसके अंतर्गत विशेष किस प्लेस को डेवलप किया जाएगा राज्य सरकार के द्वारा। हालांकि केंद्र सरकार के द्वारा आपका श्री राम प्रभु विचरण मार्ग जो चल रहा है उसके अंतर्गत जितने जगहों पे भगवान राम ने क्या किया था, जिस जिस प्लेस से होकर के गए थे या जहाँ पे रहे थे उसको डेवलप कर रहा है, लेकिन राज्य सरकार भी कुछ प्लेसेस को चुन रही है। और इसके अंतर्गत अगर बात करें तो आपका जो इलाहाबाद वाला क्षेत्र है, तो इलाहाबाद के क्षेत्र में एक जगह पड़ता है जिसे नाम देते हैं हम सिंगवेरपुर। हमने बताया भी था कि सिंगवेरपुर जो है, जहाँ पे निषाद राज की मुलाकात हुई थी किसके, भगवान राम के द्वारा, तो इसी सिंगवेरपुर को डेवलप करने की बात की जाती है। बाकी अगर बात करें तो अलग-अलग कैटेगरी में सबको डेवलप किया जा रहा है। जैसे अयोध्या आप जानते ही हैं कि एयरपोर्ट बनाया जा रहा है, इसके सौंदर्यीकरण की बात की जा रही है, मंदिर बन रहा है, मूर्ति बन रही है, ये सारी चीज़ें अलग हैं। बनारस की जब बात करते हैं तो मोदी जी जाते ही रहते हैं, अभी कुछ दिन पहले गए थे, 3-4 दिन पहले कई सारी योजनाओं को लॉन्च किया था। चित्रकूट, यहाँ पे भगवान राम कुछ दिन रहे, रहे थे, भरत यहाँ पे मिले थे, तो इसको भी डेवलप किया जा रहा है। लेकिन मूल रूप से प्रयागराज के सिंगवेरपुर में अलग-अलग तरीके से क्या किया जा रहा है, इसको भी डेवलप किया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं कि कुप्पी युद्ध का संबंध है। कुप्पी युद्ध हमने बताया भी था इलाहाबाद वाले क्षेत्र से संबंधित, तो इसके अंतर्गत विशेष क्या देखने को मिलता है, कुप्पी के साथ युद्ध। कुप्पी खास करके आप जानते भी होंगे गांव में तेल नापने वाला।
राम रावण का युद्ध या फिर कृष्ण कंस का युद्ध या फिर जनजातियों का अपना युद्ध। तो ये आपका कुप्पी युद्ध किस क्षेत्र से संबंधित होती है? चूंकि अन्ना प्रथा आपके पेपर में एक बार आया था, तो इस कारण हम नहीं चाहते कि छोटी बड़ी चीजें आपके पेपर में आपको इस तरीके से डिस्टर्ब करे, तो इस कारण से इसको हमने देखा। और कुप्पी की जब बात करते हैं तो हमने आपको बताया भी था कि विशेष करके दशहरा वाले समय पे जो आपका रामलीला से संबंधित होता है, दशहरा वाले क्षेत्र में, जहां पे हमने बताया था कि राम रावण से संबंधित युद्ध होता है और इसमें सात बार कुल युद्ध होता है, जिसमें चार बार एक बार और दूसरे दिन तीन बार युद्ध होता है, जिसमें बाद में राम रावण लड़ाई करते रहते हैं और अलग-अलग तरीके से बाद में फिर इनका अंतिम दिन पे पुतला वगैरह फूंका जाता है, जो कि आपके कहाँ से, तो प्रयागराज से संबंधित होता है। राम रावण से संबंधित आपका युद्ध होता है कुप्पी युद्ध, कुप्पी युद्ध। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं एक बार फिर से कि प्रदेश में गहरेबाजी प्रथा देखने को मिलती है जो निम्नलिखित से संबंधित है। गहरेबाजी प्रथा हमने बताया भी था, और इसकी जब बात करते हैं तो इसका संबंध किससे है? बैल के दौड़ से, मुर्गे की लड़ाई से, जानवरों की बलि से या फिर घोड़े की दौड़ से। जी गहरेबाजी प्रथा, जी गहरेबाजी प्रथा विशेष करके कहां पे देखने को मिलती है? गहरेबाजी प्रथा। और गहरेबाजी की जब बात करते हैं तो हमने फिर से एक बार बताया था कि आपके प्रयागराज में ही ये आपको देखने को मिलता है। और इसकी जब बात करते हैं तो एक चीज़ आपको बताया भी था कि जो आपके जानवर होते हैं, खास करके घोड़े, इनको घोड़े को बग्गी के साथ लगाया जाता है, तो घोड़े तेजी से नहीं दौड़ते, धीरे-धीरे अपने फ्लो में चलते हैं और उस चलने के दरमियान जो आवाज़ निकलती है, एक स्वीटनेस होती है, उसी को विशेष करके इसके अंतर्गत देखा जाता है। तो आपके घोड़े के दौड़ से संबंधित होता है गहरेबाजी प्रथा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि 15 जनवरी से 4 मार्च 2019 के बीच प्रयागराज में संपन्न कुंभ 2019 में तीन विश्व रिकॉर्ड बने, जिन्हें Guinness book of world record में दर्ज किया गया। तो वो कौन-कौन से रिकॉर्ड थे? अगर जो इनकी बात करें तो 500 बसों का एक साथ संचालन किया गया, सात सौ चौ-, सात हजार छह सौ चौंसठ स्कूली बच्चों द्वारा दीवार पे एक साथ हाथ की छपाई की गई, 10,250 सफाई कर्मियों के साथ एक साथ झाड़ू लगाया गया, या फिर उपयुक्त सभी। प्रयागराज जो आपका कुंभ हुआ था, विश्व प्रसिद्ध कुंभ हो गया था। और इसकी जब बात करते हैं तो विशेष याद रखिएगा राज जी कि इसमें कई सारे आपके उपलब्धियां हासिल हुई थी। तो उसके अंतर्गत जो उपलब्धि हासिल हुई थी तीन विश्व रिकॉर्ड, तो इसके अंतर्गत कौन-कौन से रिकॉर्ड थे? तो बिल्कुल इसका तो सामान्य से आंसर है, हमें लगता है लगभग सबको पता चल गया होगा, क्योंकि तीन ही विश्व रिकॉर्ड है और चौथा ऑप्शन तो आपका उपयुक्त सभी है, तो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। केवल रिवीजन करने मोड से इस क्वेश्चन को रखा था जिसमें आपको चीजें पता चल जाए कि कौन-कौन से रिकॉर्ड आपके बने थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि 11 मार्च 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश पे कहां पंडित दीनदयाल उपाध्याय पुरातत्व संस्थान का उद्घाटन किया? कहां पर पंडित दीनदयाल उपाध्याय पुरातत्व संस्थान का उद्घाटन किया गया? जो इसकी बात करते हैं तो ग्रेटर नोएडा, लखनऊ, बनारस, बलिया। जी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय पुरातत्व संस्थान। और पुरातत्व की जब बात करते हैं तो हमने बताया भी था कि अपने आप में एक संग्रहालय होगा जिसमें अलग-अलग तरीके से चीजों को संजो करके रखा जाएगा।
जी, विशेष करके इसको संजो करके यहाँ पे चीज़ों को रखा जाएगा। तो इस संगठन को या संस्थान को कहाँ पे उद्घाटित किया गया? पुरातत्व। पुरातत्व जानते हैं कि प्राचीन चीज़ें जो प्राप्त होती हैं उसे हम पुरातत्व मानते हैं। और इसकी जब बात करते हैं तो विशेष याद रखिएगा आपके ग्रेटर नोएडा में प्रधानमंत्री जी के द्वारा इसे विशेष लॉन्च किया गया था, एक तरीके से कह सकते हैं यहाँ पे उद्घाटित किया गया था। तो ध्यान रखिएगा पंडित दीनदयाल के नाम से है, तो फिर से एक बार आपकी परीक्षा से इंपॉर्टेंट हो जाता है। कहाँ पे? आपके ग्रेटर नोएडा में स्थापित किया गया। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं कि बुंदेलखंड रक्षा गलियारा जो उत्तर प्रदेश के छह जनपदों से होकर के जाएगा, छह जनपदों से होकर के बन रहा है, तो निम्न में से कौन सा जनपद इसमें शामिल नहीं है? कौन सा जिला ऐसा है जो इसके अंदर शामिल नहीं है? अगर जो बात करें तो चित्रकूट, आगरा, झांसी या फिर इटावा, कौन सा जिला ऐसा है जो इसमें शामिल नहीं है? लालिमा जी जी, इसका सही जवाब क्या होगा? जल्दी से इसका आंसर करिए, बुंदेलखंड रक्षा गलियारा। और आपको पता ही है कि पूरे भारत में जब मेक इन इंडिया की बात की जाती है उसके अंतर्गत दो रक्षा उत्पाद करने की बात की जाती है। तो दो रक्षा उत्पाद घोषित किए जाते हैं, एक आपका तमिलनाडु क्षेत्र में, दूसरा डिफेंस एक्सपो के दौरान हमारे उत्तर प्रदेश में, जिसमें यह कहा गया कि उत्तर प्रदेश के छः बेसिक जिलों को चुना जाएगा जहाँ पर रक्षा से संबंधित आपके उत्पाद उत्पादित किए जाएंगे। तो छः जनपदों की जब बात करते हैं तो याद रखिएगा इटावा उसमें नहीं है। बाकी की जब बात करें तो आपका चित्रकूट है, आगरा है, झांसी है, इसके अलावा अगर जो बात करें तो आपका अलीगढ़ है, अलीगढ़ के अलावा अगर जो बात करें तो आपका लखनऊ है, और लखनऊ के अलावा अगर जो बात करें तो आपका कानपुर है। तो ये आपके तीन जिले कौन कौन से? अलीगढ़, लखनऊ, कानपुर, चित्रकूट, आगरा और झांसी, कुल मिला के छह जिले हैं जिनको इस योजना के अंतर्गत विशेष डेवलप किया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन एक बार फिर से कि रेल व कोयला मंत्री पीयूष गोयल ने फतेहपुर में फतेहपुर में रेल पार्क और डैश में नई रेल कोच फैक्ट्री लगाने की घोषणा की है। मतलब राज्य सरकार में विशेष करके एक आपकी कह सकते हैं नई रेल कोच फैक्ट्री लगाई जा रही है, तो वो कहाँ पे लगाई जाएगी? रायबरेली में, मुगलसराय में, ग्रेटर नोएडा में या फिर झांसी में? कहाँ पे? एक तो फतेहपुर में रेल पार्क स्थापित किया जाएगा, जो आपकी पुरानी रेल वगैरह हैं या आप कह सकते हैं जो पुराने डब्बे वगैरह होंगे उनको यहाँ पे क्या किया जाएगा, विशेष करके शोकेस में रखा जाएगा, जिससे लोग आएँ देखें कि हमारी रेल व्यवस्था किस तरीके से डेवलप हुई। और दूसरा ये बताया गया कि हमारे यहाँ पे एक नई रेल कोच फैक्ट्री लगाई जाएगी जो रेल के डब्बे बनाती है। तो इसमें अगर जो बात करें तो बिल्कुल सामान्य सा आंसर था, कई सारे लोग डी वाला आंसर कर भी रहे हैं और डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। झांसी की जब बात करते हैं तो झांसी में आपका नया रेल कोच फैक्ट्री आपकी लगाई जा रही है। ध्यान रखिएगा रायबरेली हमने बताया भी था कि यहाँ पे आपकी मॉडर्न रेल कोच फैक्ट्री है, मुगल सराय जहाँ पे आपके रेल इंजन बनाए जाते हैं, डीजल लोकोमोटिव, और साथ ही साथ ग्रेटर नोएडा की जब बात करते हैं तो हमने बताया था कि मेट्रो के डिब्बे बनाए जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि शिक्षकों की हाजिरी के लिए निम्न में से कौन सा ऐप लॉन्च किया गया। जो आपके खास करके अध्यापक होते हैं वो जब स्कूल में आते हैं तो उनके अटेंडेंस के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है राज्य सरकार के द्वारा? शिक्षक ऐप, उपस्थिति ऐप, प्रणाम ऐप या फिर पेड़ा ऐप।
किस ऐप को विशेष करके लॉन्च किया गया है जब राज्य सरकार की बात करते हैं? क्योंकि हमने देखा भी था, बताया भी था कि सरकारी स्कूल या प्राइवेट स्कूल की बात करते हैं तो वहाँ पे टीचर आते हैं, सिग्नेचर मार के निकल लिए अपने व्यवहारिक कार्य के लिए। लेकिन अब राज्य सरकार ने कहा कि ना भैया, सेल्फी लीजिए और जल्दी से अपलोड करिए अपना भी और साथ ही साथ बच्चों का। तो ये योजना विशेष करके किसके लिए चालू की गई थी, उसके अंतर्गत ऐप कौन सा लॉन्च किया गया था, शिक्षा विभाग के द्वारा विशेष इसको लॉन्च किया गया। और इसकी जब बात करते हैं तो याद रखिएगा इसके अंतर्गत जो ऐप लॉन्च किया गया था वो कौन सा था जी, कौन सा ऐप इसके अंतर्गत विशेष करके लॉन्च किया गया, कौन सा ऐप खास करके आ, इसकी जब बात करते हैं तो उपस्थिति के लिए, तो ध्यान रखिएगा इसका जो ऐप का नाम था वो है आपका प्रेरणा ऐप। प्रेरणा की जब बात करते हैं तो ये आपका इससे संबंधित ऐप है जहां पे शिक्षक और स्टूडेंट के सेल्फी लगाने की बात की गई थी, मतलब अपलोड करना था अटेंडेंस के रूप में। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं कि राजसी शिकारी बाघ और मानव जाति के बीच बढ़ती घटनाओं को रोकने के लिए किस टाइगर रिजर्व में राज्य का पहला टाइगर रेस्क्यू सेंटर बाघ बचाव केंद्र स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। तो याद रखिएगा किस क्षेत्र में, किस टाइगर रिजर्व में इस तरीके से राज्य का पहला टाइगर रेस्क्यू सेंटर स्थापित किया जाएगा। याद रखिएगा क्योंकि हमने बताया भी था कि भालू रेस्क्यू सेंटर जो आपका स्थापित है तो मथुरा में है, लेकिन यहाँ पे टाइगर रेस्क्यू सेंटर बनाए नहीं जाने की बात की जा रही है। तो आपका अमनगढ़, दुधवा, पीलीभीत या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब क्या होगा? चलिए इसका सही जवाब करिए जी। इसकी जब बात करते हैं, बिल्कुल चलो इसका सही जवाब दो। और इसकी जब बात करते हैं तो विशेष याद रखिएगा आपके पीलीभीत टाइगर रिजर्व में इस तरीके से योजना लॉन्च की गई है कि बाघ रिजर्व केंद्र आपके यहाँ पे स्थापित किए जाएंगे। बाकी अगर बात करें तो हमारे उत्तर प्रदेश में तीन टाइगर रिजर्व हैं, आपको पता ही है, अमनगढ़, दुधवा और पीलीभीत। तो ये विशेष याद रखिएगा। दुधवा हमारे यहाँ का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान भी है जो कि लखीमपुर में पड़ता है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं कि आभासी अदालतों अर्थात इंटरनेट के बिना सॉफ्टवेयर के जरिए मुकदमों की सुनवाई करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। देश का पहला, ये अपने आप में इंपॉर्टेंट होता है। तो इस कारण से आप देखिएगा उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ या फिर उत्तराखंड, कौन सा ऐसा राज्य है जिसने सॉफ्टवेयर के जरिए कह सकते हैं कि बिना इंटरनेट की मदद से आभासी अदालत, वर्चुअल एक तरीके से कह सकते हैं जुडिशरी की बात की गई, तो ये आपके किस राज्य में चालू किया गया, क्या पुरस्कार मिला? अच्छा चलो, और इसके अंतर्गत अगर बात करते हैं तो बिल्कुल याद रखिएगा इसके अंतर्गत उत्तर प्रदेश राज्य सरकार की हमने बात की थी कि उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ऐसा डेवलप कर लिया है जहां पे बिना इंटरनेट के वीडियो कॉलिंग के द्वारा एक तरीके से कह सकते हैं कि मुकदमे की सुनवाई की जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि लॉकडाउन के कारण उत्तर प्रदेश में वापस लौटे प्रवासी श्रमिकों को रोजगार उपलब्ध कराकर उन्हें स्वावलंबी बनाने में एक तरीके से सहायता देने के लिए एक व्यावसायिक शिक्षा एवं कौशल विभाग के द्वारा ऐप लॉन्च किया गया। तो निम्न में से कौन सा ऐप इसके लिए तैयार किया गया? अगर जो इसकी बात करते हैं तो श्रमिक ऐप, आभा ऐप, रोजगार ऐप या फिर कौशल ऐप, कौन सा ऐप विशेष करके इस योजना के अंतर्गत लॉन्च किया गया? जो आपके विशेष आपने देखा भी था कि उत्तर प्रदेश में लॉकडाउन जब लगा था तो जिस कारण से बड़े लोग क्या हो गए थे, अलग अलग प्रदेशों से, जैसे दिल्ली, मुंबई, इन सब की जब बात करते हैं तो वहाँ से लौट करके आए थे। तो इसके अंतर्गत क्या होगा जवाब? निवेदिता जी, शंकर जी, इसका सही जवाब की जब बात करते हैं जी, इसके अंतर्गत, अच्छा इसके अंतर्गत आपको विशेष लिंक भी मिल गया होगा। अगर जो इसकी बात करते हैं तो आपका बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आभा ऐप की जब बात करते हैं, आभा ऐप हमने बताया भी था कि आत्मनिर्भर भारत जो विशेष करके केंद्र सरकार के द्वारा चालू किया गया था, तो इसी आत्मनिर्भर भारत के दोनों शब्दों को लिया गया था, अ और भा। तो इस तरीके से आभा ऐप विशेष करके इसके अंतर्गत लॉन्च किया गया था, जिसके द्वारा लॉकडाउन के जो विशेष श्रमिक थे उनको रोजगार और उनको स्किल वगैरह देने की बात की गई थी कि किस तरीके से अपना रोजगार चालू करके और वो क्या करें, अपनी स्किल को डेवलप करें और अपना एक स्वरोजगार चालू करें। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। एक बार फिर से आपके सामने क्वेश्चन है कि योगी आदित्यनाथ ने योगी आदित्यनाथ ने 20 मई 2020 को चिकित्सा शिक्षा विभाग के मोबाइल ऐप का लोकार्पण किया। ये बात तो आपको क्लियर ही थी। चिकित्सा विभाग द्वारा लॉन्च किया गया मोबाइल ऐप देश का पहला चिकित्सक ऐप है। ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट होता है कि देश का पहला चिकित्सक प्रशिक्षण ऐप है। यह ऐप कोविड 19 के संक्रमण से बचाव व उपचार के लिए कार्य कर रहे कोरोना वॉरियर चिकित्सकों, पैरामेडिकल व नर्सिंग स्टाफ, सफाई कर्मी, इन सब व्यक्तियों को प्रशिक्षण देगा। तो यही बात हो रही है कि ये जो आपका ऐप है, तो ये ऐप का नाम क्या है? अगर जो इसकी बात करते हैं तो चिकित्सा सेतु, चिकित्सा शिक्षा, चिकित्सा कौशल या फिर चिकित्सा कोर्स। विशेष करके इतनी बड़ी जो लंबी चौड़ी बात बताई गई है तो सिंपल सा अगर जो लॉजिक समझिए तो यही कहा जा रहा है कि आपके योगी आदित्यनाथ के द्वारा एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया और इसके द्वारा क्या किया जाएगा, जो आपके कोरोना वॉरियर्स हैं, खास करके कोरोना से रिलेटेड जो व्यक्ति हैं, जो खास करके इस तरीके से, चूंकि आपको पता ही है जब लॉकडाउन चल गया तो लोग एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा पा रहे, तो प्रशिक्षण कैसे लें, तो उस कारण से एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया। जैसे आज आप पढ़ाई कर रहे हैं उस तरीके से इन लोगों के लिए एक एप्लीकेशन लॉन्च किया गया जो अपने आप में देश का पहला चिकित्सक प्रशिक्षण ऐप है। तो इसकी जब बात करते हैं तो इसका सही जवाब क्या होगा, और हम देख पा रहे हैं कई सारे लोग यहाँ पे जवाब भी दे रहे हैं। जी गौरव यादव जी ध्यान रखिएगा, इसका जो सही जवाब हो जाएगा ए वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। चिकित्सा सेतु की हमने बात की थी, चिकित्सा सेतु की हमने बात की थी। तो इस तरीके से कई सारे क्वेश्चन जो कि आपके करंट अफेयर के ऊपर विशेष करके देखने को मिलते हैं, तो याद रखिएगा। चलिए आपकी बहुत ज़्यादा टाइम तो नहीं लिया, बाकी पता ही है आज दिवाली का त्यौहार है तो खुशियाँ बांटिए, बांटते रहिए, दिवाली वाली मनाइए। देखिए हो सकता हो कुछ दिए बुझ गए होंगे, उसमें तेल वेल डाल दीजिए और छुरछुरिया बचा है कि ना जला दिए, चलो ठीक है, फोड़ वोड़ लो। बाकी फिर नेक्स्ट क्लास में मुलाकात होगी। तो दीपावली की एक बार फिर से आकाश भर बधाई। आज के लिए इतना ही, थैंक यू, गुड नाइट, शुभ रात्रि, ऑल द बेस्ट.